हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब तो स्वाकत है आपका आपके YouTube जानल एक्जाम जवाँ में दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेक्तिया हूँ जे वीडियो आपके लिए जो एप्रेंटिस बर्ती के बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि क्या क्या इसमें eligibility मांगी गई है क्या इसकी age limit है और क्या इसकी fees criteria है तो अगर आप इससे पहले इस channel पर नए आए तो प्लीज इस channel को like कीजिए, share कीजिए और subscribe करके, bell icon को press करके और पर subscribe कर दीजिए जो चल लिए video को शुरू करते हैं तो दोस्तों आप जहां पर देख सकते हैं कि भारत सरकार government इंडिया आंतरिक्षर भिवाग Department of Space विक्रम सारवाइ स्पेस सेंटर आप तिरवन्त पूरम जहां पर चक कर सकते हैं तो जहां पर इस भरती का जहां पर यह notification code है तो आप जहां पर चक कर सकते हैं तो इसमें आपको offline form जो fill up करना होगा तो कैसे form को fill up करना होगा वो भी मैं इस वीडियो में आपको बदाने वाला हूँ तो उससे पहले आप इस वीडियो में तो जाननीजिए कि कौन-कौन सी post निकली है और कौन-कौन से trade में निकली है और कितनी कितनी यहाँ पर विकैंसी आई है और eligibility criteria और stipend परमत आपका क्या होने वाला है तो इसमें आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि electronic mechanic जो है इसके जो total post है 40 निकली है और इसमें जोगिता जोगिता सभी की same है तो आपको बताने चाहता हूँ कि जो electroplator होते है सब कुछ जो आपने अपनी जो ट्रेड में IT की होनी चाहिए तब भी आप इस वंप को fill up कर सकते हैं तो guys आपको बता रहा हूँ कि आपने जो अपनी ट्रेड में जो IT की होनी चाहिए तब भी आप इस वंप को बने के लिए eligible हो तो आपको परमत stipend कितना मिलेगा IT वालों के लिए परमत stipend आप जहाँ पर चक्कर चकते हैं कि 8,050 रुपे आपको जहाँ परतिमा जो आपका stipend मिलने वाला है तो दोस्तों उसके बाद जो सभी के लिए जो सेम stipend है उसके बाद नीचे आप जहाँ पर देख सकते हैं कि जो gas welder electronic है इनके लिए जो 700 रुपे है परमत आपको stipend मिलने वाला है उसके बाद फाउंट्री, man, plumber जो सभी को आप चक कर सकते हैं और एक साल के लिए आपकी जहाँ पर apprentice से लगने वाली है उसके बाद draft man, mechanical की आप जहाँ पर देख सकते हैं उसकी वी जो स्ट्राइबन है आठ हजार पचासर पर उसकी जो जहाँ पर तिनखा होने वाली है उसके बाद जो पंदरा नंबर जो आप देख सकते हैं जो पोस्ट है जो पोस्ट आई है physics, chemistry, math आपके subject जरूर होने चाहिए तो इसमें आपको stipend सबसे ज़्यादा मिलता है 9000 इसमें जो stipend मिलने वाला है तो दोस्तों इन सबी को आप चक करने के बाद आगे आपको इसकी और बाते इस वीडियो में बताने वाला होगी कि आगे instruction होने वाली है तो आपको पहले वी मैंने बता दिया था कि एक साल के लिए जहाँ पर अप्रेंटिस लगने वाली है तो आप एक साल के लिए जहाँ पर अप्रेंटिस कर सकते है उसके बाद आप इनकी और condition को चेक कर सकते है केवल ये वे अब्यारती जो इस form को बरे जो pass है जो pass out student है वो ही इस form को fill up कर सकते है जो appearing student है वो इस form को fill up नहीं कर सकते है उसके बाद आपने जो ITI है जहाँ पर लिखा है कि candidate who possess ITI जो है national जो council जो vocational training होती है उससे क्यों होना जाहिए NCVT से तो जहाँ पर जो आपके जहाँ पर जे भी लिखा कि दो type की जो आपकी ITI training के जो करवाते हैं NCVT, SCVT तो जहाँ पर NCVT वालों के लिए जहाँ पर मालने तब प्रपत उनके लिए जे form eligible होगा SCVT के लिए जे form fill up नहीं कर पाएगे जे जहाँ पर साफ साफ लिखा है और उसके बाद 9th नमबर पर हम आजा पर आ जाते हैं तो इसमें important जे है कि आप देख सकते हैं कि आपकी जो age है 33, 2022 को आपकी age जो 30 वर्ष तक होनी चाहिए जानी कि आपकी जो 30 वर्ष तक आपकी I.U.C. मा होनी चाहिए उसके नीचे आपकी I.U. जहाँ पर मेरे को लगता है कि आपको 18-20 साल तक आपकी I.U. जो शुरू होनी चाहिए इसके बाद जहाँ पर O.B.C. के लिए 33 वर्ष जे रेलाक्शेशन मिले रही है आपको S.E.C. के लिए 35 वर्ष P.W. J.U.D. के लिए जहाँ पर 10 वर्ष आपकी एज लिमिटर रखी गई है उसके बाद जहाँ पर नीचे जे वी और एक नया एक और जहाँ पर important जहाँ पर instruction बताई गई है कि आपको कौन कौन से document जहाँ पर upload जो साथ में जिरोक्स करने है तो offline form है आपको जिरोक्स को पर भी जहाँ पर लगाने होगी आपको आपकी 10th प्लस टू ITI कास certificate आपको अपना residence जिसका domain cell भी बोड़ते हैं अधार काड आपको जहाँ पर जिरोक्स करके जहाँ पर सेंटर करना है तो इसके बाद केवल जे भारत के नागरी की जे form को फिलब कर सकते हैं उसके बाद जहाँ पर और इसकी instruction है कि इसकी last date क्या हो सकती है तो आप जेक सकते हैं कि इसकी जो last date है वो 44 2022 जाने कि अगले मत 4 अपरेल को जहाँ जेसका जो last date होने वाली है तो इसके बाद आप इस form को कौन से send में address करना है जे भी आप पिछा कर रखते हैं कि जो काला जो highlight किया गया address उसके उपर आपको जो envelope के उपर लिखके आपको जहाँ पर submit करना है तो guys इसको आपको एक बार मैं फिर से बताने वाला हूँ तो selection process के हम जहाँ पर बात कियरें तो आपकी जो selection process है कोई आपका exam नए होने वाला कोई भी आपका जहाँ पर interview नहीं होने वाला आपकी जो selection है वो आपके marks के अधार पे आपकी merit के अधार पे आपको की जाएगी कि जितने ज़्यादा माक्स होंगे आपको उतनी जो वेटेज होगे रिजर्वेशन केटागरी में वो उनके अधार पर आपकी जो जहां पर सिलेक्शन की जाएगी सिर्फ आपके माक्स के और मैरिट के अधार पर तो अब भी चलता हूँ आपको जो इसका अप्लिकेशन फॉर्म है वो भी आपको बताता हूँ कैसे फिलप करना है आपको वीडियो की डिस्क्रिप्चिन में दोनों का पीडियाफ लिंक मिल जागा आप प्रिंट आउट करके अपने हाथ से फॉर्म को फिलप कीजिए तो चलिए हम फॉर्म को फिलप करते है तो दोस्तों जे आपका अप्लिकेशन फॉर्म है जिसा आपको प्रिंट करना है जहाँ पर आपको अपनी जो फोटो को अटेज करना है उसके बाद आप जे भी देख सकते हैं कि डग्सिनेट ट्रेड आप कौन सी ट्रेड के लिए फोर्म फिलप कर रहे हो आप जेवे आपको जहाँ पर लिखना है अपने नाम बलोक लेटर जानी कि सभी फोर्म आपको बड़े अक्षरों में जहाँ पर लिख देना है तो उसके बाद आपकी डेट वर्त जो लिखनी है उ जहाँ पर लिख सकते हैं आप पुड़े गंडिडेट हो जा जानों आप जहाँ पर लिख सकते हैं आप शेडियूल कास्ट गंडिडेट हो जहाँ पर टिकल लगा सकते हैं आप जो भी कैटगरी हो आपकी जहाँ पर आपको टिकल लगा देना है उसके बाद आपको अड्रे फिर आप ITIV जहाँ पर लगा सकते हैं उस सभी का जो उनिवर्स्टी ने हम कौन से यहर में पास की कौन से सब्जक्ट थे और कितनी परसेंट आपकी जो आई थी जो आपकी एज्जिगेशन कौलिफकेशन में उसके बाद आपने कहीं और अप्रेंटिस लगाई है जैस और नो सब आप जहाँ पर चक कर सकते हैं अगर आपको कुछी भी जहाँ पर समझना लगी तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप मेरे से पूचकते हैं मैं इसका जो आपको जल्दी ही रिप्लाई कर दूँगा तो सेल्फ अटेस्टर आपकी सब भी जो जिरोक्स कोपी होनी चाहिए तो दोस्तो जी सेल्फ डेकलारेशन फोर्म है आपको जहाँ पर साइन करने हैं और जहाँ पर जब आपनी फोर्म को समिट करना है तो आप डेट भी लिख दीजीगा तो दोस्तो आपको मैं इस वीडियो में बताया हूँ कि जो इस रोजनी की बिकरम साराबाई स्पेस सेंटर की तरफ से जो अप्रेंटेस वरतिया है आप अपनी ट्रेट के हिसाब से जो देखके फोर्म को फिलिप कीजिएगा अप्लेकेशन फीज की बात कर दो तो किसी भी गंडिडेट से कोई भी जहां पर फीज नहीं ली जाएगी आप ओफ्राइंफ इसको फिलिप करना है लास्ट डेट है आपके चार अप्रेल तो इसमें कोई आपका एक्साम नहीं होने वाला तो सिद्धा आपके मेरिट के अधार के वी आपको जहां पर सेलेक्ट किया जी तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाएंट